हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से TVL coaching के इस यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि फ्रेंड्स आपने थंबनेल देखा ही होगा, जी हाँ फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग कुछ महत्वपूर्ण जो है आईटीआई प्लस polytechnic के जो इंट्रेंस एग्जाम होते हैं उनसे रिलेटेड GK को लेके आए हैं, जो कि आपके इंट्रेंस इस इंट्रेंस एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकता है। उन सभी क्वेश्चन में पूरे कॉन्सेप्ट के साथ यहाँ पे हम लोग समझने वाले हैं। तो I hope ये वीडियो को आप अंत तक देखिएगा। और हाँ फ्रेंड्स, यदि आपको ये यहाँ पे इंटरफेस पे दिख रहा होगा कि कल से ITI plus polytechnic special math का पूर्ण कोर्स की शुरुआत हो रही है, तो हाँ फ्रेंड्स, जो है मैथ का जो स्पेशल बैच है उसमें पूरी जो है मैथ की कोर्स दिखाई जाएगी, यानी कि जो भी आईटीआई प्लस polytechnic paramedical में मैथ के से के क्वेश्चन आते हैं, जो भी लेसन से आते हैं, उन सभी लेसन को यहाँ पे वन बाई वन करके हम लोग पढ़ा रहे हैं। तो I hope आप मैथ के भी सेशन को देखिएगा और अधिक से अधिक लोगों में शेयर कीजिएगा। और यहाँ पे इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा कि आपके जो हमारे वीडियो आएंगे और हमारे वीडियो वीडियो का हर नोटिफिकेशन आपके होम पेज पर जाएगा और आप हमारे हर वीडियो को आसानी पूर्वक देख पाएंगे। तो I hope ये ज़रूर कीजिएगा आप। बढ़ते तो ज़्यादा बात ना करते हुए बात बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। तो देखते हैं आपका हमारा फर्स्ट ऑफ ऑल आज का क्वेश्चन क्या है। तो यहाँ पे हम लोग जो है फ्रेंड्स कि तीन सेशन चलाने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे जियोग्राफी का कुछ सेशन चलेगा, उसके बाद हिस्ट्री का सेशन चलेगा, उसके बाद जो है कुछ महत्वपूर्ण उत्सव से रिलेटेड जो है क्वेश्चन लाए हैं, यानी कि सब में पाँच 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 क्वेश्चन है, इसमें भी पाँच क्वेश्चन है, इसमें भी पाँच क्वेश्चन है और इसमें भी पाँच क्वेश्चन है। और यहाँ पे आपको देखना है कि आप फाइव फाइव क्वेश्चन में यानी कि फिफ्टीन क्वेश्चन में से आप कितने क्वेश्चन का स्कोर कर पा रहे हैं। तो ज़्यादा बात ना करते हुए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और देखते हैं हमारा first of all first question क्या है। तो फर्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि पृथ्वी पर दैनिक पृथ्वी पर दिन और रात जो है होते हैं किसके कारण? तो यहाँ पे आपका वार्षिक गति के कारण नो बाबा, छमाही के कारण नो, तिमाही के गति के कारण नहीं। यहाँ पे गति छमाही वगैरह कुछ भी के कारण यहाँ पे जो है पृथ्वी पर दिन रात नहीं होता है। जो दैनिक गति के कारण है, यानी दैनिक जीवन में जो भी प्राकृतिक घटनाएं होती है उसके कारण दिन रात होती है। तो यहाँ पे दैनिक गति के कारण यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए आपको पिक करना है। तो I hope ये भी क्वेश्चन आपका क्लियर हो गया होगा। बात करते हैं नेक्स्ट सेकेंड नंबर क्वेश्चन की। तो सेकेंड नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि सबसे बड़ा ग्रह कौन है? तो यहाँ पे बड़ा ग्रह की बात कर रहे हैं तो सबसे बड़ा ग्रह जो होता है आपका बृहस्पति होता है, और सबसे छोटा ग्रह को बताएं तो सबसे छोटा ग्रह आपका क्या होता है, बुध होता है। तो I hope यहाँ पे आप इसको याद रखिएगा कि सबसे छोटा ग्रह बुध होता है और सबसे बड़ा ग्रह आपका बृहस्पति होता है, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका जो है राइट आंसर निकल कर आएगा। तो I hope ये भी क्वेश्चन आपका क्लियर हो गया होगा। बात करते हैं नेक्स्ट थर्ड नंबर क्वेश्चन की। थर्ड नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि सबसे छोटा ग्रह है, यानी कि सबसे छोटा ग्रह कौन है। तो सबसे छोटी ग्रह की बात करें तो यहाँ पे आपको पहले ही बता दे दिए हैं कि आपका सबसे छोटी ग्रह क्या है, बुध है। तो बुध यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो I hope ये भी क्वेश्चन आपका क्लियर हो गया होगा। बात करते हैं फोर्थ नंबर क्वेश्चन की। तो फोर्थ नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि अगुलहास धारा किस महासागर में बनती है। तो यहाँ पे अगुलहास धारा की बात करें तो यहाँ पे अगुलहास धारा जो है आपका आर्कटिक महासागर में बहती है, तो यहाँ बनती है, यानी कि आर्कटिक महासागर में आपका अगुलहास धारा, इसको याद रखना है। बात करें प्रशांत महासागर की तो प्रशांत महासागर चारों महासागर, चार महासागर होते हैं, प्रशांत महासागर, आर्कटिक महासागर, हिंद महासागर और अंटार्कटिक महासागर। तो यहाँ पे जो है प्रशांत महासागर जो है सबसे बड़ा महासागर होता है और सबसे बड़ा महासागर होने के कारण इसमें जो सबसे अधिक गहराई पृथ्वी पर होती है वो इसी प्रशांत महासागर में होती है, जिसे आप किस नाम से जाने जानते हैं, मेरियाना गर्त के नाम से जानते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे किस नाम से जानेंगे, प्रशांत महासागर को मेरियाना गर्त के नाम से जानते हैं। यानी कि प्रशांत महासागर में एक सबसे बड़ा जो है गहरा वाला जो है पार्ट है, यानी कि भाग है, उस भाग को मेरियाना गर्त कहते हैं। तो I hope ये भी क्वेश्चन आपका क्लियर हो गया होगा। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या निकल के आएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे आर्कटिक महासागर जो है आपका राइट आंसर निकल कर आएगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन अपने फिफ्थ नंबर क्वेश्चन की। तो फिफ्थ नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि पृथ्वी का सबसे भीतरी भाग क्रोड किसका बना होता है। तो ये मान लीजिए कि यहाँ पे क्या है, ये पृथ्वी है और ये पृथ्वी का भीतरी भाग जो है ये आपका जो बना होता है नीफे से बना होता है, यानी कि नीफे यानी कि नी से निकेल और एफ से आपका फेरस यानी कि लोहा, यानी कि लोहा और निकेल से आपका जो है पृथ्वी का जो है बीच वाला भाग बना होता है, यानी कि क्रोड बना होता है। तो यहाँ पे लोहा निकेल आपका option number D right answer हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आपको पिक करना होगा। तो I hope ये भी क्वेश्चन आपका क्लियर हो गया होगा। बात करते हैं नेक्स्ट सेशन की। तो नेक्स्ट सेशन में आपका उत्सव से रिलेटेड पांच क्वेश्चन है जो कि आपको बताना है। और हाँ फ्रेंड्स, आप इस इन फिफ्टीन क्वेश्चन में कितने स्कोर कर रहे हैं आप कमेंट में ज़रूर यहाँ यहाँ पे बताइएगा कि हम इस उससे अनुमान लगा के आपको बताएं कि आप अभी कितनी तैयारी में हैं। तो यहाँ पे first of all first question पूछ रहा है कि हार्नबिल महोत्सव 2020 किस राज्य में मनाया जाता है। तो बात करें हार्नबिल महोत्सव की, तो हार्नबिल महोत्सव जो भारत में मनाया जाता है और भारत में आपका यहाँ पे एक भारत का नक्शा बना के हम बताएं तो यहाँ पे ये वाला भारत का नक्शा जो हुआ है, मान लीजिए ये भारत का नक्शा है और ये भारत का नक्शा में ये जो पूर्वी पार्ट होता है, यानी पूर्वी पार्ट में जो जो भी स्टेट शामिल है उन सभी स्टेट में हार्नबिल महोत्सव मनाया जाता है। यानी कि अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा, नागालैंड, ये इधर के जो भी स्टेट आते हैं सभी स्टेट में हार्नबिल महोत्सव लगभग मनाया जाता है। लेकिन पूर्ण रूप से यानी कि अधिकतम जो मनाया जाता है आपका नागालैंड में मनाया जाता है, जो कि ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे दिया हुआ है। तो I hope ये भी क्वेश्चन आपका क्लियर हो गया होगा। बात करते हैं नेक्स्ट सेकंड नंबर क्वेश्चन की। तो सेकंड नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि संगाई महोत्सव जो है किस राज्य में मनाया जाता है? तो संगाई महोत्सव जो 2020 में मनाया गया वो आपका मणिपुर राज्य में मनाया जाता है। तो ये आपको याद रखना है कि संगाई महोत्सव जो होता है वो मणिपुर राज्य में मनाया जाता है। तो I hope ये भी क्वेश्चन आपको याद रखना है और आप इसको याद रखिएगा। तो बढ़ते हैं next question, third number question की। थर्ड नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि बाली यात्रा उत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? तो यानी कि बाली यात्रा जो उत्सव है वो भारत के उड़ीसा जो है राज्य यहाँ पे किया जाता है। तो ये आपको याद रखना है कि बाली यात्रा उत्सव जो है भारत के उड़ीसा राज्य में, में जो है इसका आयोजन किया जाता है। तो I hope ये भी क्वेश्चन आपको याद रखना है और ये भी आप याद रखिएगा। तो बढ़ते हैं next question fourth number question की तरफ। तो फोर्थ नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि सिरुई लिली महोत्सव का आयोजन किस राज्य में होता है? तो यहाँ पे एक बात याद याद रखने वाली है ये कि आपको लिली से रिलेटेड जो भी महोत्सव फ्रेंड्स यहाँ पे देगा तो आपको आंख मूंद कर यानी कि आपको कहीं भी नहीं देखना है, डायरेक्ट मणिपुर में आपको आंसर पिक कर देना है। तो श्री लिली यानी कि लिली से रिलेटेड को भी जो भी होगा जो भी महोत्सव होगा वो आपका मणिपुर में जाएगा। तो यहाँ पे मणिपुर आपका option number D right answer हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आपको पिक करना है। तो I hope ये भी क्वेश्चन आपका क्लियर हो गया होगा। बात करते हैं next question five number question की। तो फिफ्थ नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि द ओशियन डांस फेस्टिवल का आयोजन कहाँ किया गया? यानी कि द ओशियन डांस फेस्टिवल था इसका आयोजन कहाँ किया गया? तो ये अदर कंट्री में मनाया जाता है friends the ocean dance festival. और जो भारत के सटे हुए जो भी कंट्री है उन्हीं वहीं पे मनाया जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन देखें तो ऑप्शन में यहाँ पे चारों जो है भारत से ही रिलेटेड है और यहाँ पे बांग्लादेश जो है आपका राइट आंसर होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बांग्लादेश में जो है यहाँ यहाँ पे द ओशियन डांस फेस्टिवल मनाया जाता है। जो झूमर टाइप के जो होते हैं ना वो वो यानी कि जो जैसे मलयालम वगैरह में डांस वगैरह नहीं करते हैं झूमर कर करके, यानी कि बड़े बड़े मुखौटा लगाकर, उसी प्रकार से यहाँ पे बांग्लादेश में द ओशियन डांस फेस्टिवल मनाया जाता है और अभी हाल ही में मनाया गया है। तो ये क्वेश्चन आपका एग्जाम के व्यू से इम्पोर्टेंट है और आपको एग्जाम में पूछ सकता है। तो I hope ये क्वेश्चन आपको याद रखिएगा। और बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपका नेक्स्ट पार्ट की। तो नेक्स्ट पार्ट आपका जो है हिस्ट्री से रिलेटेड है। तो हिस्ट्री में जो है first of all first question पूछ रहा है कि भारत में अशोक का शासनकाल था, यानी भारत में अशोक का शासनकाल क्या था? तो भारत में अशोक का जो शासनकाल था यहाँ पे दो सौ तिहत्तर से दो सौ बत्तीस ईसा पूर्व था। तो ये आपको याद रखना है। कुछ हिस्ट्री से भी रिलेटेड जो सन आ जाते हैं वो भी आ जाते हैं, स्वशासन काल भी आ जाते हैं। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को आपको देखना है। और हाँ, इससे इसके पूर्व हम इस प्रकार के क्वेश्चन काफ़ी हम इस यूट्यूब चैनल में डाल दिए हैं, तो आप हमारे प्ले लिस्ट में जाकर आसानी से देख सकते हैं। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि फिर दो नंबर कि निम्नलिखित में से कौन सा बीसी का संच सही संक्षेप है, यानी कि बीसी का पूर्ण रूप पूछ रहा है। तो बीसी का पूर्ण रूप जो होता है आपका यहाँ पे option number C before Christ जो कि है यहाँ पे राइट आंसर होगा, यानी कि बिफोर क्राइस्ट जो है आपका बीसी का फुल फॉर्म होता है। तो यहाँ पे बिफोर क्राइस्ट आपको याद रखना है। तो आई होप ये भी आप याद रखिएगा। बात करते हैं next question third number question की। थर्ड नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि शक संवत की शुरुआत कब हुई। तो बात करें शक शक संवत की, तो शक संवत जो है आपका अठहत्तर ईसा ईस्वी में इसकी शुरुआत हुई थी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। बात करें संतावन ईस्वी की, तो संतावन ईस्वी किसी भी संवत की शुरुआत नहीं है, लेकिन इसमें ईसा पूर्व लगा दिया जाए तो संतावन ईसा पूर्व जो है आपका विक्रम संवत की शुरुआत हुई थी। यहाँ पे विक्रम संवत की जो शुरुआत हुई थी वो संतावन ईसा पूर्व में हुई थी। और बात करें हिजरी संवत यानी कि हिजरी संवत की, तो हिजरी संवत की जो शुरुआत हुई थी आपका 622 ईसा पूर्व में शुरुआत इसकी हुई थी। तो यहाँ पे हिजरी संवत भी आप याद रखिएगा कि 622 में जो है आपका हिजरी संवत की शुरुआत हुई थी। तो यहाँ पे यदि बात करें कि भारत में जो जो कैलेंडर चलता है वो किस संवत से रिलेटेड है, तो भारत का जो कैलेंडर है वो शक संवत पे आधारित है, यानी कि अठहत्तर ईस्वी से रिलेटेड है, यानी कि अठहत्तर ईस्वी से भारत का कैलेंडर चला था। यहाँ पे आपको अठहत्तर ईस्वी यानी कि शक, ये भी याद रखना है कि शक संवत पर ही आपका भारत का जो है कैलेंडर आधारित है। तो आई होप ये भी सारे कॉन्सेप्ट आप याद रखेंगे। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका फोर्थ नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि जिन्हें 1925 में केंद्रीय विधानसभा के स्पीकर के रूप में चुना गया। तो यहाँ पे कुछ ये थोड़ा सा अटपटा क्वेश्चन है या थोड़ा सा हार्ड यानी कि डीपली में आ जाता है। ये आईएएस वगैरह यूपीएससी लेवल का जो एग्जाम होता है उन उन सभी एग्जाम में पूछता है। तो इस इस प्रकार के भी कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो हार्ड होते हैं, वो भी आईटीआई प्लस POLYTECHNIC PARAMEDICAL में पूछ लिए जाते हैं। तो इससे घबराना नहीं है। आप यदि थोड़ा सा भी यहाँ पे याद रखिएगा या आप देखे रहिएगा तो ऑप्शन के हिसाब से यहाँ पे पिक कर सकते हैं। तो यहाँ पे पी विठल भाई पटेल जो है राइट आंसर होगा, यानी कि 1925 के केंद्रीय विधानसभा जो था उसमें स्पीकर के रूप में विठल भाई पटेल को चुना गया था। तो आई होप ये आपको याद रखिएगा और यहाँ पे विठल भाई पटेल आपको याद रखना ही पड़ेगा। क्यों? क्योंकि 1925 के केंद्रीय विधानसभा का स्पीकर के रूप में इसे इन्हें चुना गया था।
बात करें मदन मोहन मालवीय की, तो मदन मोहन मालवीय जो है आपका बी एच यू यानी कि बनारस हिंदू जो यूनिवर्सिटी है इसके संस्थापक हैं। बात करें लाला लाजपत राय की, तो लाला लाजपत राय वही थे जो सैंडर्स की लाठी से चोट चोटिल होकर इनकी लाहौर में मृत्यु हो गई थी और वहीं पे ये आप उन्नीस सौ जो है उन्नीस सौ उनतीस में ही जो साइमन कमीशन आया था उसके विपक्ष में इन्होंने सैंडर्स के विपक्ष में विरुद्ध में जो है क्रांति किए, तो इनको सैंडर्स की लाठी का चोट खाना पड़ा, जिसके कारण कुछ दिनों के बाद इनकी मृत्यु हो गई। और चोट खाने के वक्त इन्होंने एक कथन कहा था कि कि मेरे शरीर पे गिरी हुई एक एक लाठी की जो है लाठी का जो चोट है वो अंग्रेज़ों के लिए कील की ताबूत साबित होगी। तो ये लाला लाजपत राय आपके कहे थे। तो ये सारे स्टेटमेंट आप याद रखिएगा, तो आज जो है आपका कॉन्सेप्ट सही रहेगा और आप एग्जाम में अच्छा स्कोर कर पाइएगा। तो I hope ये आप सारे कॉन्सेप्ट को एब्जर्व किए होंगे। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका फाइव नंबर क्वेश्चन है जो बोल रहा है कि दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान को दुनिया का खान कहा गया, यानी कि दिल्ली सल्तनत का कौन सा सुल्तान था जिसे दुनिया का खान कहा गया। तो यहाँ पे दिल्ली सल्तनत में कुतुबुद्दीन ऐबक भी था, उसके बाद इल्तुतमिश भी था, रजिया सुल्तान भी थी, उसके बाद अलख दुनिया भी था, उसके बाद यहाँ पे अलाउद्दीन खिलजी, जलालुद्दीन खिलजी, बलबन वगैरह सब काफ़ी सारे जो थे शासक थे। तो उसमें जो वह कौन सा शासक था जिसे दुनिया का खान कहा गया? तो यहाँ पे मोहम्मद बिन तुगलक जो था इन्हें इसे दुनिया का खान कहा गया था, यानी कि ये एक पागल सुल्तान के नाम से भी जाना जाता जाना जाता था। क्यों? क्योंकि ये जो था इतना पढ़ लिया था, या, यानी ये लेखन सामग्री यानी कि लेखन कला में भी काफ़ी उत्तीर्ण था, यानी कि लेखन कला के से इसके पास काफ़ी नॉलेज थे और पढ़ने लिखने में काफ़ी यानी कि इसके पास ज्ञान का भंडार था और ये ज्ञानी काफ़ी था। और जब ये कभी जो है दिल्ली से कभी दौलताबाद, दौलताबाद से कभी दिल्ली अपनी राजधानी बदलता रहता था। तो ये भी आपको क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिया जाता है, जा सकता है कि मोहम्मद बिन यानी कौन ऐसा सुल्तान था जो दिल्ली से दिल्ली सल्तनत की राजधानी से की दिल्ली से आपका दौलताबाद रखा। तो यहाँ पे मोहम्मद बिन तुगलक आपका राइट आंसर होगा, यानी कि मोहम्मद बिन तुगलक ही एक ऐसा सुल्तान था जो दिल्ली से यानी कि दौलताबाद जो है जो है आपका दक्षिण भारत में पड़ता है और दक्षिण भारत पर कब्जा करने के लिए ये दिल्ली से अपनी राजधानी दौलताबाद रखा था। तो ये सारे कॉन्सेप्ट आप याद रखिएगा। तो यहाँ पे आपका जो है और क्वेश्चन भी इससे रिलेटेड आपका सॉल्व हो सकते हैं। तो यहाँ पे आपको मोहम्मद बिन तुगलक यहाँ पे राइट आंसर निकल कर आएगा और ऑप्शन नंबर डी आपको यहाँ पे पिक करना है। बात करें सिकंदर की, तो सिकंदर ही ऐसा शासक था जो पोरस के विरुद्ध जो है झेलम की युद्ध यानी कि जिसे हाइड स्पीच के नाम से जाना जाता है, लड़ाई लड़ी थी और यहाँ पे पोरस की पराजय हुई थी। पोरस की वो भी पराजय इस प्रकार हुई थी कि जो सम्मानजनक पराजय थी, यानी कि सिकंदर भी इस इसके पराजय से जो है मतलब वो बोलते नहीं है कि जो अच्छा महसूस करना, यानी कि अच्छा फील नहीं कर रहा था। यानी कि सिकंदर पोरस से पोरस को उतनी उतनी ताकत से नहीं हरा पाया जितनी ताकत से अन्य शासकों यानी कि अन्य राष्ट्र के शासकों को हरा पाया। तो पोरस एक महान शासक यानी कि महान राजा के रूप में भी जाना जाता है। तो और इस सिकंदर की बात करें तो सिकंदर की जो जो आया था यहाँ पे, सिकंदर के गुरु जो थे यहाँ पे अरस्तु थे, और अरस्तु के गुरु जो थे यहाँ पे सुकरात थे। और यहाँ पे आप इसको भी याद रख सकते हैं कि सिकंदर जो था भारत में प्रवेश किया था छः सौ तीन सौ छब्बीस में, और तीन सौ छब्बीस में प्रवेश किया था। और यहाँ पे आते आते उसके बाद तीन सौ तेईस में फिर बेबीलोन गया, और बेबीलोन में इसको जो सैनिक के इसके जो सैनिक थे उसके परिवारों ने की परिवार की जो भी महिलाएं थी उन्होंने मिलकर इसे इसकी हत्या कर दी। क्यों? क्योंकि अपने सैनिकों को काफ़ी खो दी चुका था ये, और उसके परिवार को देख रेख करने के लिए, उनकी औरतों को देख रेख करने के लिए कोई अन्य नहीं बचा था, बचा था। तो यानी कि उन महिलाओं के जो आ, सामने ये जो था काफ़ी मतलब जो था एक उदंडी था, यानी कि इस उनके उनके सामने ये दुश्मन था, इसलिए महिलाओं ने इनकी हत्या कर दी। तो I hope ये सारे कोई कॉन्सेप्ट जो है आप अच्छी तरह से समझे होंगे। और ये जो था आपका यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन था। तो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट वीडियो में और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जो कि मैथ का सेशन है, उसमें आ, हम आज जो है वर्गमूल पार्ट को स्टार्ट करने वाले हैं, तो वो भी सेशन आप देखना ना भूलिएगा। और I hope मैं आशा करता हूँ कि आप ज़रूर हमारे इस मैथ के सेशन को भी देखिएगा। और हाँ फ्रेंड्स, वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो लाइक करके सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। तो ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. जय हिंद।